Kantara Movie जिसकी लेंथ जो है वो तकरीबन दो घंटे अट्ठाईस मिनट के आसपास है। आप यूट्यूब पर जिसके बारे में अगर खोलेंगे तो हर कोई इस Movie की तारीफ़ ही कर रहा है। आप आईएमडीबी के ऊपर जाके रेटिंग चेक करेंगे तो रेटिंग भी इसको नाइन से भी ज़्यादा रेटिंग इसको मिली हुई है। मतलब इतनी ज़बरदस्त Movie है, हर किसी ने इसकी तारीफ़ की है, रेटिंग बहुत अच्छी दी है। इवन रेटिंग छोड़ो, आप रिव्यू देखिए वहाँ पर जो आईएमडीबी के ऊपर लिखे गए हैं, लोग बहुत ज़्यादा खुश हैं इस Movie से। और इतना कुछ देखने के बाद तो मेरा भी मन किया है इस Movie को मैं जाकर देखूं। और सच में ये दो घंटे अट्ठाईस मिनट कब बीत गए मुझे पता ही नहीं चला। मतलब इस Movie ने मुझे शुरू से लेकर आखिर तक ऐसे अपने साथ बांध के रखा यार। मतलब इतनी खूबसूरत आप कलर ग्रेडिंग देखना है इस Movie की, आप सिनेमेटोग्राफी देखना आप इस Movie की, इतनी बढ़िया तरीके से की गई है। इवन इस Movie के जो डायरेक्टर हैं, जो राइटर हैं, जो मेन रोल के अंदर हैं Rishab Shetty, उन्होंने ही इन सब चीज़ों को निभाया और बहुत खूबसूरती के साथ उन सब चीज़ों को प्ले किया। कोई भी आपको ऐसा नहीं लगेगा यार यहाँ पर उन्होंने ये चूक गए हैं, वो सारी चीज़ें उन्होंने बहुत बखूबी से, बहुत प्यार से, बहुत दिल से वो सब चीज़ें बनाई हैं। और ये आप जब Movie देखोगे आपको देखकर पता चल जाएगा। Movie की कहानी पर फोकस करते हैं। एक जो इस Movie में हमें देखने को मिलने वाला है कि जो भगवान विष्णु हैं उनके तीसरे अवतार Varaha जो हैं वो एक गांव की या फिर कहीं जनजाति की वो रक्षा करते हैं। और एक बहुत टाइम पहले एक राजा के बीच में और जो देव हैं और जो गांव वाले, इन सब के बीच में एक समझौता होता है, जहां पर राजा राजा जो है वो इन गांव वालों को ज़मीन देता है, अपनी जितनी ज़मीन है लगभग, मतलब उसमें एक आप जब Movie देखोगे तब पता चलेगा कितनी ज़मीन देने की बात होती है। तब यहाँ पर जो है वो गाँव वालों को ज़मीन मिलती है और ज़मीन देने के बदले राजा को जो है वो सुख शांति जो है वो यहाँ पर दी जाती है। अब यहाँ इस चीज़ इस बात को बहुत ज़्यादा टाइम भी जाता है, लेकिन अब क्या होता है कि लोगों के मन में वो लालच आना स्टार्ट होता है कि भाई ज़मीन हमारे पूर्वजों की है, हमें वापस चाहिए। और जो ये लालच है इसी के कारण जो है वो समझौता टूटने की कगार पर हो जाता है। अब देखने वाली बात होती है कि गांव वालों की रक्षा अब कैसे की जाएगी, Movie के अंदर ये सब चीज़ें कैसे डेवलप की जाएंगी, ये सब चीज़ें देखने में आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। मतलब मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। इवन जब इसकी इस Movie की जब स्टार्टिंग होती है उसके अंदर एक बुल रेसिंग होती है, वो आप देखोगे ना यार, आपको इस Movie से प्यार हो जाएगा। जिस तरीके से वो कैमरा वर्क किया गया है, सिनेमेटोग्राफी, कलर ग्रेडिंग इतनी सुंदर है यार, आपको यार मतलब इस Movie की तारीफ करते करते नहीं थकेंगे, इतना मुझे पसंद आया। वास्तव में बहुत ज़बरदस्त इस Movie को आपके सामने रिप्रेजेंट किया गया है। जो एक फॉरेस्ट पुलिस आती है इसके अंदर, फिर गांव वालों की ज़मीन को लेकर बात आती है, इसके अलावा थोड़ी बहुत और चीज़ें इसमें जब डेवलप की जाती हैं, तो एक विश्वास आप जब देखेंगे ना इन लोगों का अपने जो देव हैं उनके प्रति, जैसे उनका विश्वास है, कैसे उनकी वो सेवा करते हैं। जो एक पुलिस ऑफिसर इसके अंदर आता है, जो फॉरेस्ट ऑफिसर होते हैं, अब वो कैसे यहाँ पर लोगों को तंग कर रहा है या फिर उसके कैसे कानून हैं, उन सब चीज़ों को लेकर कितना बखूबी से आपके सामने रिप्रेजेंट किया जाता है। केवल आप ये नहीं देखोगे कि यार Movie में सिर्फ एक ही चीज़ चल रही है, इसमें बहुत सारी चीज़ों को पिरोया गया है। जो मतलब यार वो दे बताने का तो मन कर रहा है, लेकिन मैं नहीं चाहता नहीं कि आपका कहीं पर भी इस Movie को लेकर इंटरेस्ट खराब हो जाए। मैं चाहता हूं आप Movie जाकर देखें थिएटर में, जैसे मैंने इसको एक्सपीरियंस किया आप भी इस Movie को वैसे एक्सपीरियंस करें। मतलब यार Movie का आप लास्ट वाला जो सीन अगर मैं बात करूं ना, वो अभी भी दिमाग से नहीं निकल रहा है। वो सब चीज़ें जो मैंने देखी हैं और जिस तरीके से कल्चर को हमारे सामने रिप्रेजेंट किया गया, इतना दिल से आप देखोगे ना कि ये वर्क जो किया गया ना बड़े ही गौरव के साथ। यार मुझे अपनी जो कल्चर है इसको दिखाने में कोई शर्म नहीं है, मैं इसको प्रमोट करूंगा। और वो प्रमोट किया गया बहुत श्रद्धा भाव के साथ और लोगों ने इसको बहुत ज़्यादा पसंद भी किया है। मतलब मैं मैंने जब जितने भी इसके रिव्यू देखे हैं, मैंने भी जितने इसके रिव्यू पढ़े हैं, और हर एक ने इस Movie की तारीफ़ की है। आप ट्विटर के ऊपर देखिए, हाँ कुछ एक लोगों ने आ, अलग कुछ इसके ऊपर भद्दी टिप्पणी भी कर रखी थी Movie के ऊपर। ए एन आई के ऊपर मैं ट्विटर के ऊपर जब मैं इसके बारे में पढ़ रहा था, मुझे अब नाम याद नहीं आ रहा। खैर कईयों का दिमाग सटका हुआ होता है, उनको नहीं पसंद आती कि हाँ कोई अपने ही कल्चर की अगर तारीफ़ कर रहा है तो भाई उसको कोई पसंद नहीं करता है, वो सब चीज़ें साइड में हटाते हैं। तो यहाँ पर जितना मैंने देखा ना पॉजिटिव ही चीज़ें देखी और मुझे कहीं पर भी इस Movie में कोई कमी नज़र नहीं आई। अभी भी वो लास्ट वाला सीन अगर मैं याद करता हूँ यार, भाई साहब रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जैसा मैंने एक्सप्रेशन देखा है, जो जिस तरीके की एक प्रथा है जो स्टार्ट हुई, वो कैसे स्टार्ट हुई, लोग उसको कैसे फॉलो कर रहे हैं, क्यों फॉलो कर रहे हैं, लोगों के अंदर उसकी कितनी रिस्पेक्ट है, वो सब चीज़ें आप देखोगे ना यार, एक आपको अपने कल्चर से प्यार होगा। और यार आप इस Movie का बजट देखिए, देखिए कि कोई ज़्यादा हाई प्रोडक्शन वैल्यू नहीं है इस Movie की, लेकिन बावजूद इसके इस Movie ने यह साबित कर दिया कि अगर आपको कोई Movie हिट करनी भी है या करवानी भी है तो उसके लिए ज़रूरी नहीं कि आप बहुत बड़े बड़े चेहरे लेकर आएंगे अपनी Movie में या फिर बहुत प्रोडक्शन वैल्यू आप लोगों को चाहिए होगी। नहीं, आप अगर अपनी ज़मीन अपनी मिट्टी से ही जुड़े हुए हैं, आप अपनी ही चीज़ों को ऊपर लेकर आते हैं, लोगों के अंदर उस तरीके की चीज़ों को दिखाया जाता है कि वो जिससे पूज रहे हैं, जिसकी श्रद्धा उनके दिल में है, एक्चुअल में शुरुआत कहाँ हुई थी, तो वो सब चीज़ें देखते हैं अपनी ही रीजनल चीज़ को, तो लोग उसे बहुत प्यार करते हैं। और ऐसा ही इस Movie के साथ हुआ। और इसने बहुत सारे चीज़ें जो है, मैं सच कहूँ अभी Movie मुझे याद आ रही है, वो एक ब्रह्मास्त्र Movie थी यार, उसकी इतनी ज़्यादा वैल्यू, इतनी प्रोडक्शन वैल्यू थी, बावजूद उसके उसने जैसा गंद मचाया है यार, वो मैंने उस वक्त लिटरली मैं बैठा बैठा यही कंपेयर कर रहा था, यार ये एक Movie है, एक मैंने वो Movie देखी, दोनों में कितना फ़र्क है, उसमें कितने सारे बड़े बड़े चेहरों को ले लिया गया, लेकिन इस Movie में देखिए कितना ज़बरदस्त वर्क किया गया है। Movie में थोड़ी बहुत कॉमेडी भी और बहुत बढ़िया डायलॉग रखे गए हैं। आ, मैंने इस Movie को हिंदी में देखा और हिंदी डबिंग मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई। और एक जो चीज़ मुझे बहुत पसंद आई वो ये कि जो देव हैं उनके द्वारा जो भी बातें बोली जाती हैं वो अपनी ही लैंग्वेज यानी कन्नड़ लैंग्वेज में ही रखी गई हैं, उसको डब नहीं किया गया। वो जो उनके देव के द्वारा जो बातें बोली गई हैं उनको डब नहीं किया। बहुत अच्छी चीज़ है कि मतलब अपनी भाषा के अंदर ही उनके द्वारा वो बातें कही गई हैं, वो अपनी भाषा में दिखाना, मुझे लिटरली बहुत खुशी हुई वो सब चीज़ें देखकर। मुझे Movie में कहीं पर भी कोई कमी नहीं लगी। मुझे म्यूज़िक इस Movie का बहुत पसंद आया, सिनेमेटोग्राफी मुझे बहुत पसंद आई। आ, मुझे Movie में सबसे ज़्यादा पसंद आया कि इसमें अपने कल्चर को बहुत गर्व के साथ प्रेजेंट करना, वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। कैसे लोग उसके अंदर श्रद्धा रखते हैं, ये सब चीज़ें मुझे Movie में बहुत पसंद आई। तो मैं डेफिनेटली आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप जाकर Movie देखें। मेरे लिए तो इस Movie को मैं देना चाहूँगा टेन आउट ऑफ टेन। ये एक ऐसी Movie है जो आपको बहुत लंबे टाइम तक आपके दिमाग में रहेगी। इवन वो लास्ट वाला सीन अभी भी मेरे दिमाग में, और जब मैं बोल रहा हूँ तो ये <laughs> जो हाथों के बाल हैं ना ये भी खड़े हो रहे हैं रोंगटे से, मतलब भालू जैसे हाथ ले बैठा, तो वो बहुत ज़्यादा मुझे अच्छा लगा। और यही चीज़ मैं चाहता हूँ कि मतलब वो होता है ना, यही मज़ा मैं आप लोगों को देना चाहता हूँ, <laughs> आप जाकर ये Movie देखिए। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। आप लोगों ने अगर Movie देखी है तो प्लीज़ कमेंट करना कि कैसी लगी आपको ये Movie, और जैसे मैंने कहा नहीं देखी है तो आपको ज़रूर देखनी चाहिए। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।